नमस्ते।
दोस्तों स्वागत है आप सबका chatorapoint की एक और नई वीडियो में।
भाई इससे पहले हम दिल्ली, मुंबई, पंजाब और बिहार का फूड आप लोगों के साथ दिखा, यही था ना दिल्ली मुंबई दिल्ली, ठीक है हाँ।
शेयर कर चुके हैं। हाँ
नमस्ते।
दोस्तों स्वागत है आप सबका chatorapoint की एक और नई वीडियो में।
भाई इससे पहले हम आपसे
नमस्ते।
दोस्तों स्वागत है आप सबका chatorapoint की एक और नई वीडियो में।
भाई मैं तो अटक ही गया, चल मैं वो सोचने लग गया था।
तू ट्राई तू ट्रायल ही समझ अब इसको।
नहीं हाँ चल मैं सोचने लग गया था आगे का ना।
<laughs>
बस अब सोचना मत।
हाँ आप कर, अब फाइनल है।
चलो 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 फाइनल है भाई, final final final.
Final round take one.
अच्छा फाइनल में भी टेक वन।
<laughs> टेक वन।
पागल गई फाइनल फाइनल होता है।
<laughs>
चलो फाइनल हो जाए स्टार्ट।
हाँ कर नो ना, गर्मी शुरू भी हो गई होनी।
ओ भाई इतना पसीना आ रहा है ना यार। चल बेटा स्टार्ट कर। स्टार्ट।
नमस्ते।
दोस्तों स्वागत है आप सबका chatorapoint की एक और नई वीडियो में।
भाई इससे पहले हम आप लोगों के साथ दिल्ली, मुंबई, पंजाब और बिहार का फूड शेयर कर चुके हैं
और भाई काफ़ी सारे लोगों ने डिमांड करी, यानी कि कमेंट भी बहुत सारे करे कि South Indian food जो है ना शेयर करो। तो आज की इस वीडियो में जो है हम आप लोगों के साथ South Indian food share करने वाले हैं भाई।
और आज हम लेकर आए Saravana Bhavan से South Indian food
एक एक करके जो है ना आपको दिखाएंगे कि हमने वहाँ से क्या क्या मंगवाया है, टेस्ट करेंगे और अपना एक्सपीरियंस जो है ना आप लोगों के साथ शेयर करेंगे।
शेयर करेंगे।
तो भाई Saravana Bhavan से हमने ये आज South Indian food मंगवाया है। काफ़ी जगह पे है, कनाट प्लेस, जनपथ, तो आप मंग
ऑल ओवर इंडिया क्या, इंडिया से बाहर भी है।
बिल्कुल। और यार ये भाई इनकी कुछ इस तरीके से पैकिंग आई है। तीन चीज़ें हमने इनको ऑर्डर करी थी। अब ये देखो भाई ये आया है जी, शायद डोसा है।
यार ये पैकेजिंग अच्छी नहीं है
पैकिंग देख के भाई साहब मैं सही बता रहा हूँ, मेरा मन जो है ना थोड़ा सा
ना डोसे की ना Uttapam.
उदास हो गया है, मतलब दिल खुश नहीं हुआ पैकिंग देख के।
हाँ
ये डोसा है जी और ये है जी Uttapam. बाकी इसके अलावा जो है थोड़ी सी पैकिंग यहाँ सही लग रही है।
बाकी तो सही लग रही है।
तो सबसे पहले जी आपको हम Mini Tiffin दिखा रहे हैं, इसके अंदर हमें क्या क्या मिला है। खोलो भाई, जोमेटो की बल्ले बल्ले है भाई ये टेप।
और हर जगह ब्रांडिंग है,
हाँ मतलब देख कहीं से भी कुछ भी मंगवाओ ब्रांडिंग जोमेटो की है।
ब्रांडिंग जोमेटो की
जोमेटो ने वैसा टेप बाट बाट के जो है ना अपनी ब्रांडिंग कर रखी है।
अपनी ब्रांडिंग कर रखी है।
ये स्विगी को समझ में नहीं आई बात अभी।
हम्म
खोलो भाई, ओपन करें।
कर
ये है जी हमारा Mini Tiffin, इसका प्राइस हमें पड़ा है जी 191।
Tiffin.
तो भाई ये सब निकला है जी, इसमें पांच इडलियाँ बोली हुई थी, वो मुझे पता नहीं है। मिनी डोसा, तो फिर मिनी डोसा कहाँ है?
ये इस फॉइल के अंदर होंगी, पता नहीं।
मिनी डोसा भी तो था, अब इसके अंदर देखना पड़ेगा कि क्या है। और पांच इडली लिखी हुई थी भाई,
अरे मैं समझ गया, वो जो ये वाली चटनी के नीचे जो डब्बी है ना, उसमें इडलियाँ हैं।
हाँ। ओ ये इडली है इसके अंदर।
हाँ।
ओ भाई सबसे पहले तो यही खोल के देखते हैं भाई।
<laughs>
मेरे को तो सद मेरे को तो लगा था ये वो घी पोंगल या ऐसे कुछ जो चीज़ थी वो था।
मेरे को इडली लग रही है।
ओ भाई साहब ये पांच इडली है भाई।
हाँ इडली है भाई, पांच इडलियाँ।
ओ भाई ये तो सदमा ही लग गया मेरे को।
<laughs>
<laughs> ये भाई मिनी मिनी सी जो है ना, ये देखो भाई छोटी छोटी सी, और सांबर इसके अंदर मतलब नाम का ही है भाई।
इडलियाँ हैं। सिर्फ उतना है कि ये सिर्फ भीग जाएं।
मतलब मेरे ख्याल से ये पांच बाइट है, है ना।
हाँ। हम्म।
ओ भाई साहब ये तो यार हद ही हो गई भाई। और इसके अंदर है जी मिनी डोसा।
डोसा देख कैसा है, मिनी डोसा।
यार ये तो वाकई में भाई, और हम एक जगह से मंगवाते थे पंकज,
हाँ वो एक है ना फ्लेवर्स ऑफ चेन्नई, उनका Mini Tiffin बहुत अच्छा है, वो भी किसी दिन कवर करेंगे।
फ्लेवर्स ऑफ चेन्नई, उनका भी तो बहुत अच्छा है यार उनका तो। ठीक है जी, ये इसके अंदर से निकला है जी मसाला डोसा। खुल जा भाई, खुल ही नहीं रहा। ठीक है, इसका साइज़ तो मैं फिर भी कहूँगा कि चलो मिनी बोला है तो ठीक है।
हम्म।
यह आया जी इसके साथ सांबर, खिचड़ी थी या मेरे ख्याल से
ये मेरे ख्याल से वो था घी पोंगल शायद।
घी पोंगल है मेरे ख्याल से ये, है ना।
हम्म।
चलो ये देख लेते हैं हम, इसका नाम आपको थोड़ी देर में बताएंगे चेक करके ज़रा। और ये तो भाई कोकोनट चटनी है, ठीक है।
चटनी है,
और ये था वो रवा के केसरी।
रवा केसरी।
तो आपको भाई इस Mini Tiffin के अंदर इसका प्राइस तकरीबन तकरीबन जो है ना वो दो सौ रुपये है।
और ये क्या चीज़ है?
ये भी कोई चटनी लग रही है पंकज मेरे को तो। अब ये किस चीज़ की है मुझे नहीं पता भाई, ट्राई करके बताएंगे आपको।
वो ट्राई करके बताएंगे भाई।
तो ये भाई एक दो तीन चार पाँच छः, और ये आ गया जी इसका साथ में आपको मिनी डोसा। तो ये सात चीज़ें जो है ना आपको दो सौ रुपये में मिलेंगी भाई Saravana Bhavan से। तो भाई इसमें आया है जी हमारा मिक्स Uttapam.
मिक्स Uttapam
देखिए भाई ये कैसा आया है। और यार मैं आपको बता रहा हूँ मुझे पैकिंग जो है ना भाई बिल्कुल भी नहीं पसंद आई। इसका भी जो है ना प्रॉपर बॉक्स आता है भाई,
बिल्कुल आता है, सागर रत्ना वगैरह से हमने मंगवा रखे हैं।
बिल्कुल भाई। और ये मिक्स Uttapam तो लग ही नहीं रहा यार, ये तो अनियन वाला ही लग रहा है सिर्फ,
अनियन ही दिख रहा है, वो तो कुछ दिख ही नहीं रहा।
है ना, और तो कुछ दिख ही नहीं रहा भाई।
ये हरा हरा क्या है हल्का सा?
थोड़ा सा मेरे ख्याल से कुछ शायद थोड़ी बहुत कैप्सिकम या धनिया वगैरह लगा रही है, धनिया है
ये शायद ऑरेंज ऑरेंज जो है ना हल्का सा, ये गाजर वगैरह है।
बिल्कुल, बहुत नाम के बराबर है भाई। और इसका साइज़ आप देख लो, ये भाई छोटी सी थाली ये है जी इसका साइज़।
हम्म।
और इसका प्राइस है जी वन सिक्सटी सिक्स रुपीज़, एक सौ छियासठ रुपये का आपको ये Uttapam मिल रहा है।
हम्म।
और भाई साथ में जो है हमें ये तीन तरीके की चटनी है, टोमेटो चटनी।
नारियल चटनी और ये ग्रीन चटनी है।
भाई इसका नाम जो है ना आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी भाई ये साथ में हमें जो है ना सांभर मिला है, ये मुझे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है दिखने में।
सांबर मिला है। वेजेस वगैरह तो दिख रही हैं भाई।
हाँ बिल्कुल भाई काफ़ी अच्छा है, मतलब बिल्कुल पतला पतला पानी की तरह नहीं है, तो ठीक लग रहा है।
हम्म।
बाकी भाई अब निकालते हैं जी, आपको दिखाते हैं हमारा र...
और ये जो चटनी और सांबर जो है ये डोसा और Uttapam दोनों की है।
बिल्कुल। और अब आ रही है जी रवा मसाला डोसा।
डोसा।
ये है जी हमारा रवा मसाला डोसा। ओ भाई ये क्या है,
<laughs> हलवा हो गया तो।
ये तो हलवा हो गया। चलो माना कि घर आते तक,
और तो वैसे डोसा हो तो जाता है मगर पैकेजिंग ना ऐसी है कि वो और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा।
हाँ हम भी मानते हैं कि मतलब पैकिंग की वजह से जो है ना उसकी रंगत और ज़्यादा बिगड़ गई है भाई।
क्या डोसा निकला है।
क्या डोसा भाई, अंदर भाई स्टफिंग तो वो आलू वाली जो होती है इनकी, वो तो भैया ऑथेंटिक है, मानी हुई है।
हम्म।
तो करें भाई अब, ठीक है भाई।
चल टेस्ट करते हैं।
आप लोगों को इनकी क्लोज लुक दिखा दी है। एक बार प्राइस जो है ना मैं आपको फिर दोबारा बता देता हूँ, 176, 166 Uttapam.
और ये है 191।
आप लोग बताना भाई कि इनका प्राइस आपको कैसा लगा और पैकिंग देख के आपको क्या लगा भाई, कि ऐसी पैकिंग आपको सही लगी या नहीं लगी।
हम्म।
अब बारी है जी इसको टेस्ट करने की, और टेस्ट करते हैं भाई। अब कहाँ से स्टार्ट करें, इसी से स्टार्ट करते हैं पहले, है ना।
कॉर्नर से करते हैं। हम्म।
अच्छा सांभर हमें इन दोनों का जो है वो सेम मिला है और चटनी अभी है।
हाँ।
आ जा भाई, ले ले बेटा, शुरू करो। सबसे पहले तू ही ले बेटा, मैं भी लेता हूँ। चल, रवा मसाला डोसा भाई मुझे तो बहुत पसंद है। किन किन लोगों,
ताज़ा खाने में, रेस्टोरेंट में खाने में तो मज़ा आ जाता है भाई रवा डोसा।
बिल्कुल करें, पहले ऐसे ही करते हैं।
हाँ। टेस्ट तो अच्छा भाई।
टेस्ट तो भाई वाकई में बहुत कमाल का है।
हम्म।
बाकी थोड़ा सा जो है ना मतलब वो डोसा ढीला पड़ गया, लेकिन जो कॉर्नर है ना पापड़ी वाले इसके रवा के,
हम्म। वो रवा का जो टेस्ट आता है ना क्रिस्प होने की वजह से, वो बहुत अच्छा आ रहा है।
हाँ बहुत अच्छा आ रहा है यार। ये तो मेरे को ऐसे ही खाने में मज़ा आ रहा है।
हम्म।
हम्म
चटनी ठीक है, काफ़ी अच्छी है।
बिल्कुल यार मज़ा आ गया भाई। टेस्ट में तो कोई कमी नहीं लग रही भाई। नारियल चटनी देखे,
चटनी भी स्वाद है। चटनी स्वाद है भाई नारियल वाली।
नारियल चटनी स्वाद है भाई, टमाटो चटनी भी स्वाद है भाई। और ये कौन सी चटनी है भाई ये मुझे नहीं पता यार। बाकी टेस्ट करते हैं एक बार।
धनिया का टेस्ट आ रहा है।
इसमें भी नारियल है, राई का तड़का लगा हुआ है, लाल मिर्च का तड़का लगा हुआ है, जो साबुत वाली जो लाल मिर्च आती है।
हम्म।
टेस्ट तो अच्छा है, थोड़ा थोड़ा नारियल का है, थोड़ी स्पाइसी है ये।
टेस्ट अच्छा है। हम्म।
सांभर टेस्ट करते हैं भाई एक बार। सांभर की थिकनेस तो भाई वाकई में बहुत अच्छी है, टेस्ट बढ़िया हुआ तो मज़ा आ जाएगा।
हम्म
स्वाद है भाई।
सांभर स्वाद है भाई, मज़ा आ गया। बहुत अच्छा तड़का लगा हुआ है राई वगैरह का, बहुत बढ़िया फ्लेवर आ रहा है। वेजेस काफ़ी अच्छी डली हुई हैं, तो मतलब बीन्स वगैरह।
हम्म।
अब ट्राई करते हैं भाई
मिक्स Uttapam.
मिक्स Uttapam.
Uttapam का साइज बहुत छोटा है।
बहुत छोटा है यार, वन सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का इसका प्राइस है।
हम्म।
तो भाई साइज़ के हिसाब से जो है ना प्राइस मुझे ज़्यादा लगा है। और मिक्स वेज पंकज हम कह रहे थे सिर्फ प्याज प्याज नज़र आ रहा है, टमाटर वगैरह नज़र आ रहा है।
ले लो ना। टमाटर वगैरह है।
ये ले बेटा, पहले तो भाई मैं इसको ऐसे ही टेस्ट करने लगा हूँ, करें चलो।
हम्म। चल।
लेकिन मुझे उतना स्वाद नहीं लगा, मैंने इससे ज़्यादा स्वाद खा रखा है भाई।
खा रखा है। जो प्याज वगैरह भी है ना, कच्चा कच्चा ही, मतलब उसको अच्छे से ना तवे में वो सेक के पकाया नहीं है।
हम्म पकाया नहीं गया,
हम्म। कच्चा कच्चा टेस्ट आ रहा है प्याज का।
बहुत ज़्यादा स्पीड वाला काम कर रखा है इस वाले में।
हम्म।
जितना रवा मसाला डोसा अच्छा लगा था ना,
और वो कोई स्पाइसी वगैरह कुछ लगा? बिल्कुल फीका, जैसे कि नमक भी ना डला हो ना, इस तरीके का टेस्ट है।
बिल्कुल फीका है बिल्कुल। भाई टमाटर की चटनी के साथ खाया है उसके साथ तो सही लग रहा है, बाकी जो है ना ये काफ़ी फीका फीका बना हुआ है, इसके अंदर कोई मसाले वगैरह कुछ नहीं डाले।
हम्म।
जबकि मैंने हमारे यहाँ पे जो लोकल बंदा है यार वो बहुत बढ़िया बनाता है भाई।
लोकल बहुत बढ़िया बनाता है।
अब है जी हमारा Mini tiffin, जिसके अंदर भाई हमारे को पांच इडली मिली हैं, वो भी इतनी छोटी सी डब्बी के अंदर।
Mini tiffin. <laughs> एक एक चम्मच वाली। हम्म।
तो पहली बाइट भाई मैं लेने लगा हूँ, करें भाई टेस्ट।
हम्म।
चलो, इडली बहुत सॉफ्ट है, बहुत बढ़िया बनी हुई है, मज़ा आ गया भाई एकदम। भाई अब बारी है घी पोंगल की, और मुझे ऐसा जो है ना, मैंने ये इसको हल्का सा टेस्ट करके देखा पंकज, मेरे को तो भाई ये खिचड़ी लग रही है।
हम्म।
तो दो ऑप्शन थे, या खिचड़ी या पोंगल, तो उन्होंने जो है ना भाई ये खिचड़ी भेज दी है।
हो सकता है पोंगल खत्म हो तो खिचड़ी भेज दियो।
अब पोंगल क्या होता है भाई, जो घी पोंगल है, हमें इसके बारे में कोई आइडिया नहीं है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना भाई।
हम्म। बिल्कुल। खिचड़ी है तो।
खिचड़ी है, मैं कह रहा हूँ, मैंने हल्की सी टेस्ट करके देखी थी, वो खिचड़ी है।
हम्म।
बाकी इसमें जो है ना काली मिर्च और जीरे का तड़का लगा हुआ है, वो बहुत कमाल का है, बहुत लाइट मसाले हैं।
और लाइट मसाले हैं बिल्कुल। हम्म।
तो इसके साथ इसको जो है ना सांभर के साथ खाने में मज़ा आएगा, ये बात तो पक्की है। डोसा रह गया पंकज हमारा, मसाला डोसा, इसको भी टेस्ट कर लेते हैं भाई।
मिनी मसाला डोसा।
मिनी मसाला डोसा करें भाई टेस्ट, मैं ऐसे ले रहा हूँ,
सही है।
स्वाद है, लेकिन ना इस वाले डोसे में बहुत ज़्यादा घी है भाई।
घी भी है और वो जो बिल्कुल ना वो है फीका फीका सा।
हाँ मतलब मज़ा नहीं आया।
हम्म।
ये बहुत स्वाद लगा था, मज़ा आ गया था रवा मसाला डोसा खा के, इसमें इतना आनंद नहीं आया।
बिल्कुल।
और बाकी जो है ना इसके अंदर रवा के अंदर जो है इतना ज़्यादा घी नहीं था।
हाँ।
बाकी इसके अंदर भाई साहब ये हाथ जो है ना देखो पूरा निरा घी घी हो गया है। बाकी टेस्ट ठीक ठाक है, मैं बहुत वाव वाला नहीं कहूँगा।
ले लो ना।
लास्ट चीज़ रह गई जी रवा केसरी, जो सूजी का हलवा होता है, मैं बता रहा हूँ ये अल्टीमेट चीज़ है भाई।
हम्म।
इसके तो है ना ये बहुत स्वाद होता है यार।
ये बहुत स्वाद होता है।
अगर आपने अभी तक ये नहीं खाया ना भाई, इसको आप टेस्ट ज़रूर करना एक बार।
बहुत मज़ेदार भाई साहब, परफेक्ट मीठा, परफेक्ट बना हुआ, जो भी है भाई टेस्ट बहुत कमाल का है।
बहुत स्वाद है। हम्म। और ये हमने जितनी भी जगह खाया है ना, सब जगह बड़ा मज़ेदार मिलता है भाई।
देखियो भाई साहब, ये वाकई में बहुत मज़ा आता है यार। ये ले भाई, अगर ओवरऑल की बात करें ना तो पंकज आज मेरे ख्याल से
भाई रवा मसाला डोसा सारों में से बेस्ट है।
सबसे ज़्यादा बेस्ट है। और दूसरी जो दो चीज़ें हमें ज़्यादा अच्छी लगी वो भाई मिनी इडली,
हम्म। मिनी इडली और रवा केसरी।
मतलब मिनी इडली जो है ना वाकई में बहुत छोटा साइज था, एक एक बाइट थी, लेकिन मज़ा आ गया खा के।
हम्म।
तेरे को बेटा क्या सबसे ज़्यादा अच्छा लगा?
मेरे को ये लगा।
रवा मसाला डोसा और वो हलवा केसरी वाला, है ना।
बहुत अच्छा।
इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, नहीं पसंद आए डिसलाइक करें।
और चैनल को
सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें।
मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय
बाय।
Bye bye.
Bye.